Hey guys once again welcome back to my channel 01DreamEditz। तो भाई कैसे हो आप लोग? I hope यार आप लोग हमेशा की तरह एकदम मस्त होंगे। सो, आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं कुछ इस टाइप से aesthetic photo editing, जो कि आप लोग फोटो देख सकते हो कितनी ज़्यादा क्रिएटिव लग रही है और इसको कैसे एडिट करना है वही इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो वीडियो को फुली वॉच कर देना एंड जो भी स्टॉक मैं यूज़ करने वाला हूँ सबका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंटेन है, तो आपको डाउनलोड करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट वीडियो को पूरा देख लेना ताकि आप लोग एडिटिंग एज it is कर पाओगे। So without wasting any more time guys, let get start tutorial. Okay done guys, तो picsart एप्लीकेशन के अंदर अभी आप लोगों को एक ब्लैक पेज को ओपन करना है। Then इसके ऊपर ना आप लोगों को अपने मॉडल को एडजस्ट करना पड़ेगा, तो आप लोग उसको ऐड कर लेना। और अभी हम लोग इसको कुछ इस तरीके से लगाएंगे, फुली सेट करना है आप लोगों को ऐसे, एंड फिर राइट पे क्लिक कर देना। अभी आप लोग देख सकते हो हमारा जो पिक है वो पूरा ब्लैक एंड वाइट है एंड विग्निटी का इफेक्ट भी है, तो ये चीज़ आप लोग कर लेना। उसके बाद आप लोगों को कुछ पी एन जीज़ को एडजस्ट करना पड़ेगा। तो अभी हमारा एक लॉस्ट हैंड वाला पी एन जी है, इसको लेकर आएंगे और लाने के बाद फुली बैकग्राउंड पे आप लोगों को ऐसे सेट करना है। मतलब फुली बैकग्राउंड पे तो नहीं, आप लोगों को अपने वॉल के ऊपर एडजस्ट कर देना और ट्राई करना कि जब आप लोग पिक क्लिक करवाओगे ना तो वो वॉल के साइड में हो या फिर स्टैंडिंग पोजीशन में या फिर इस तरीके से, नहीं तो आप लोग एक अलग से वॉल भी क्रिएट कर सकते हो। तो अभी आप लोगों को मल्टीप्लाई कर देना है ताकि आप लोगों का जो पीएनजी है वो अच्छे तरीके से एडजस्ट हो, ठीक है ना। तो गाइस अभी हम लोग ना इसको ओवरले कर देंगे क्योंकि मल्टीप्लाई पे देखो उतना अच्छा नहीं जम रहा है, बट अगर हम लोग इसको ओवरले कर देंगे तो ये काफ़ी अच्छे तरीके से जम रहा है। तो इसको थोड़ा सा ऐसे बड़ा करना है एंड थोड़ा ऊपर अपने मॉडल से ऊपर ही एडजस्ट कर देना और ओपेसिटी लेवल करना है डाउन। इसको हम लोग कर देंगे 60 के अराउंड। इरेजर टूल पे आना है, हार्डनेस को कर देना है एकदम जीरो, साइज़ को कर देना आप लोग इंक्रीज़। Then जो ये एक्स्ट्रा एजेस दिख रहा है ना इसको आप लोगों ने ऐसे इरेज करना है ताकि फेक नहीं लगना चाहिए बिल्कुल भी, और फिर करना है राइट पे क्लिक। उसके बाद अभी आप लोगों को एक विंग्स की पीएनजी को एडजस्ट करना पड़ेगा। तो वो यहाँ से हम लोग स्टिकर वाले ऑप्शन के अंदर आते हैं और जो भी मैं स्टॉक यूज़ कर रहा हूँ लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंटेन है। तो एक विंग्स की पीएनजी मैं लेकर आया था तो उसको भी हम लोग ऐड करते हैं। इसको भी आप लोगों ने जस्ट कुछ इस तरीके से ना अपने शोल्डर के पास एडजस्ट कर देना और थोड़ा सा बराबर ऐसे करना कि ये थोड़ा फेक नहीं लगना चाहिए। उसके बाद इन्वर्ट पे क्लिक करके हार्डनेस को कर देना एकदम 95, साइज़ को माइनस, और पीएनजी आप लोगों ने जस्ट कुछ इस तरीके से रिस्टोर कर लेना है। तो मैं साइज़ को थोड़ा और इंक्रीज़ करता हूँ एंड पीएनजी को हम लोग इस तरीके से रिस्टोर करेंगे और फिर कर देना है यहाँ से राइट पे क्लिक। अगेन आपको राइट पे क्लिक कर देना है। और अभी ना हम लोग एक फेदर की पीएनजी भी लेकर आएंगे क्योंकि अपने मॉडल ने विंग्स लगा रखा है, तो अगर एक फेदर की पीएनजी हो तो वो भी अच्छी लगेगी। तो आप लोग इसको लेकर आना और जस्ट इसको भी आप लोगों ने ब्लेंडिंग पे जाके स्क्रीन कर देना और इसको थोड़ा सा पिंच करना है, इस तरीके से पिंच करना। Then आप लोगों को अपने सरफेस पे लगाना है, फ्लोर पे।
और इसका कर लेना आप डुप्लीकेट और थोड़ा सा राइट साइड में। अब इसकी ओपेसिटी को करेंगे हम लोग कुछ इस तरीके से 45, देन इसकी भी आप लोग समथिंग इतनी कर लेना। तो हम लोग 44 और फिर यहाँ से करेंगे राइट पे क्लिक। अभी ना आप लोगों को एक क्रोन की भी पीएनजी अपने हेड के ऊपर लगानी है, जिससे थोड़ा सा एक अच्छा लुक क्रिएट हो। प्लस एक लॉस्ट वाली पीएनजी दोनों हम लोग लेकर आएंगे। एक ब्रोकन हार्ट लॉस्ट वाली पीएनजी है, इसको भी आप लोगों ने थोड़ा सा ऐसे वॉल के ऊपर ऐसे एडजस्ट करना है। उसके बाद अगेन आप लोग इसको जाना और मल्टीप्लाई कर देना। ओपेसिटी काफ़ी है तो सेम टू सेम आपको ओपेसिटी भी माइनस करना है। इसको 42 और ये जो पीएनजी आप लोग देख रहे हो ना क्रोन वाली, ये थोड़ा सा मैच नहीं कर रहा है बिकॉज अपना जो मॉडल है वो ब्लैक एंड वाइट है और ये पीएनजी थोड़ी येलो है, तो इस चीज़ को भी आप लोगों को मर्ज करवाना है। तो एडजस्ट टूल के अंदर आना, हाँ यहाँ पे सैचुरेशन को एकदम कर देना डाउन ताकि आप लोगों का एकदम मैच हो जाए। उसके बाद इसको छोटा करके सीधा करना और अपने हेड पे एडजस्ट कर सकती हो और अगेन आपको राइट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर से गैलरी के अंदर आ जाना और अभी हम लोग देख लेते हैं कि हमारी कितनी पीएनजी रह रही है। बेसिकली गाइस हमारा दो ही पीएनजी रह रहा है क्योंकि सब पीएनजी को हमने एडजस्ट कर लिया है। उसके बाद कर देंगे ऐड और ये जो लॉस्ट वाला पीएनजी है इसको भी हम लोग करेंगे यहाँ से कुछ इस तरीके से मल्टीप्लाई और इसको लगा देना है यहाँ पे। ओपेसिटी सेम हम लोग माइनस करेंगे तो इसको मैं रखूँगा 55। उसके बाद ये वाला जो पीएनजी है इसको आप लोगों ने ऐसे लगाना है, ठीक है ना, थोड़ा मतलब अच्छा लुक क्रिएट कर रहा है। उसके बाद आप लोगों को इस चीज़ को भी कर देना है यहाँ से मल्टीप्लाई या फिर ओवरले भी कर सकते हो। तो मुझे ओवरले काफ़ी अच्छा लगा, बट ये जो मल्टीप्लाई है वो भी समथिंग अच्छा लग रहा है। सम पता है क्या है, मतलब मल्टीप्लाई मैंने कुछ ज़्यादा ही यहाँ पे मर्ज हो गया है, लेकिन ओवरले में थोड़ा अच्छा क्रिएट हो रहा है, तो ये चीज़ कर लेना। और इसका भी हम लोग कुछ इस तरीके से ओपेसिटी को करेंगे माइनस और फिर करना है राइट पे क्लिक। अभी आप लोगों का एडिटिंग कंप्लीट हो गया है, मतलब एडिटिंग कंप्लीट नहीं हुआ है, पीएनजी कंप्लीट हो गया है। उसके बाद इफेक्ट देना है आप लोगों को, तो एफएक्स में आना और एफएक्स में आने के बाद आप लोगों को ना यहाँ पे एक ग्लिच का ऑप्शन मिलेगा। अब ग्लिच अमाउंट कितना रखना है पिक के अकॉर्डिंग वो बता देता हूँ। वर्टिकल आप लोगों को सेवन परसेंट रखना है प्लस का, सिक्स या फिर सेवन रख लेना, तो मैंने सेवन रखा है। और ये वर्टिकल आप लोग रख सकते हो कुछ इस तरीके से, इसको हम लोग फोर रखेंगे और फिर राइट पे क्लिक कर देना। उसके बाद अगेन आप लोगों को जाना है और जाने के बाद यहाँ से नॉइज़ कर देना, तो नॉइज़ अमाउंट हम लोग रखेंगे, ठीक है ना। मैं देख लेता हूँ कितना हम लोगों का अच्छा रहेगा अपने पिक के अकॉर्डिंग। पहले मैं नाइनटीन रख के जूम करता हूँ। गाइस नाइनटीन तो काफ़ी हो गया, तो हम लोग एफ एक्स पे ही आते हैं और नॉइज़ को थोड़ा कम ही रखेंगे। तो अभी हमारा गाइस इलेवन ठीक है। उसके बाद मर्ज कर लेना है एंड अगेन आप लोग राइट पे क्लिक कर देना, ठीक है ना। उसके बाद आप लोग अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा सैचुरेशन भी मेंटेन कर सकते हो, चलो कर ही देते हैं। तो टूल वाले ऑप्शन के अंदर आएंगे, थोड़ा सा सैचुरेशन को मेंटेन करेंगे, शेडो को यहाँ पे माइनस करना है थोड़ा सा, और थोड़ा क्लियरिटी और थोड़ा कॉन्ट्रास्ट आपको हल्का हल्का इंक्रीज़ करना है और फिर राइट पे क्लिक। ओके डन गाइस, हमारा जो photo editing का वर्क था वो पूरा कंप्लीट हो चुका है। एंड पिक देख सकते हो कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो सेम टू सेम आप लोग हर एक स्टेप को फॉलो करके इस तरीके से एक aesthetic पोस्ट को क्रिएट कर सकते हो, जो देखिए देखने में काफ़ी ज़्यादा सुपर्ब लग रही है। सो आज की वीडियो में इतना ही था। ट्यूटोरियल कैसी लगी and same to same edit करते हो तो मेरे को इंस्टाग्राम पर ज़रूर से टैग कर देना। मेरे इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, मैं आप लोगों को अपनी स्टोरी पर एक शॉर्ट आउट दूंगा।